साहस, सरोकार।
गांव में गौठान दिवस का आयोजन, पूजा से सी ई ओ सहित ग्रामीण रहे मौजूद। संदिग्ध अवस्था में मिला युवक का शव, शव मिलने से क्षेत्र में फैली सनसनी, पुलिस जुटी मामले की जांच में। गौरी गौरा की पूजा में पहुंचे मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, प्रदेशवासियों के सुख और समृद्धि की कामना की। शराब की बोतल में मिला मरा हुआ मेढक, मेढक मिलने से मचा हड़कंप। पुलिस को मिली बड़ी सफलता, दुष्कर्म के आरोपी को किया गिरफ्तार। नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं prime tv. वक्त हो गया है छत्तीसगढ़ की बड़ी खबरों का। खबर सरगुजा से है, जहां जिले के उदयपुर थाना क्षेत्र के अंतर्गत ग्राम में अज्ञात व्यक्ति के खेत के किनारे संदिग्ध अवस्था में शव मिलने से क्षेत्र में सनसनी फैल गई। बता दें, मृतक के शरीर पर कई चोट के निशान पाए गए हैं, जिसके बाद पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया और आगे की कार्रवाई में जुट गई। खबर बैकुंठपुर से है, जहां ग्राम पंचायत नर अकेली में आज गोवर्धन पूजा एवं गौठान दिवस मनाया गया, जिसमें गौ माता की पूजा अर्चना की गई। वहीं पूजा के दौरान जिले के सी ई ओ सहित जिला पंचायत के उपाध्यक्ष वेदांती तिवारी के साथ पंचायत के जनप्रतिनिधि व ग्रामीण मौजूद रहे। खबर Bhilai से है, जहां परंपरा के अनुसार मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने पाटन ब्लॉक के ग्राम जर्जगिरी और कुम्हारी पहुंचकर गौरी गौरा की पूजा अर्चना कर प्रदेशवासियों के सुख समृद्धि की कामना की। वहीं इस मौके पर मुख्यमंत्री बघेल के हाथों पर परंपरा के अनुसार सोटे से प्रहार किया गया। मान्यता है कि गौरा गौरी पूजा के मौके पर सोटे से प्रहार से अनिष्ट टलती है और खुशहाली आती है। बता दें, मुख्यमंत्री प्रदेश की खुशहाली की कामना के लिए हर साल इस लोक अनुष्ठान में हिस्सा लेते हैं।
खबर कोरबा से है, जहां के हरदी बाजार में संचालित देशी मदिरा दुकान में एक शराब की बोतल में मेढक मिला। वहीं जब इस मामले की शिकायत की गई तो सेल्समैन ने आनन फानन में बोतल को वापस कर उसे दूसरा पाव दिया और इस मामले में सेल्समैन ने बताया कि शराब की जो भी पेटी आती है वो वेयर हाउस से आती है और स्कैन करके ग्राहकों को दिया जाता है। इस तरह की पहली घटना इस शराब दुकान में सामने आई है।
सुपरवाइजर हूँ। यहाँ एक ग्राहक द्वारा कल तीन पाव खरीदी किया गया, जिसमें एक पाव में मेढक मृत स्थिति में मिला।
जी बताएंगे पाव देसी था कि अंग्रेजी?
ग्राहक के द्वारा देसी पाव था।
जी। तो क्या क्या हुआ, कैसे पता चला आप लोग को?
ग्राहक लेने के बाद तुरंत वो देख करके वापस किया, हमारे सेल्समैन उसको वापस किया है और वो हमारे पास रखा हुआ है अभी भी।
जी जी बताएंगे इस तरह से देसी पाव में मृत हालत में मेढक पाए जाना आपका क्या लगता है, इसमें कहाँ से लापरवाही सामने आ रही है?
ये ऊपर से ही पैकिंग होकर के आया है, इसमें हमारी कोई गलती नहीं है।
खबर गौरेला से है, जहां दो दिन पहले जिला जेल पेंड्रा रोड में पेशी के लिए कोर्ट लाए गए दुष्कर्म के आरोपी पुलिसकर्मी को धक्का देकर कोर्ट परिसर से फरार होने के मामले में पुलिस को सफलता मिली, जिसके बाद पुलिस ने आरोपी को मध्य प्रदेश के डिंडोरी जिले के कंजरिया से गिरफ्तार किया और मामले में आगे की कार्रवाई में जुट गई।
सितंबर में एक एफ I R हुई थी जिसमें चंद्रशेखर पुरी जो आरोपी था उसकी तत्काल गिरफ्तारी की गई थी, जो कि जेल में था, बंदी पेशी में आया हुआ था। बंदी पेशी के दौरान पेशी के बाद जब उसे बस में बिठाया जा रहा था तब हमारे स्टाफ को धक्का दे करके वहाँ से वो भाग गया था। उसकी पता तलाश लगातार की जा रही थी और दो सौ चौबीस धारा के तहत हमने उसमें एफ I R भी किया था। हमारी टीम को सूचना मिली है कि वो डिंडौरी की तरफ किसी गांव में भागा हुआ है, तो लगातार हमारी टीम उसका पीछा कर रही थी। कल रात में उसे डिंडौरी जिले के गांव।
खबर कोरबा से है, जहां कुसमुंडा थाना अंतर्गत गेरवा बस्ती में संचालित ग्रामीण बैंक में आग लगने की घटना से सनसनी फैल गई, जिसके बाद सारा सामान और बैंक में मौजूद फर्नीचर और दस्तावेज पूरी तरह से जलकर राख हो गए। वहीं मौके पर दमकल की गाड़ी ने कड़ी मशक्कत से आग पर काबू पाया। खबर कोरबा से है, जहां के चौकी क्षेत्र में एक महिला को लोगों ने बच्चा चोर गिरोह का साख पकड़ा और महिला को पुलिस के हवाले कर दिया, जिसके बाद पुलिस ने मामले में छानबीन करते हुए महिला को गिरफ्तार किया और महिला से पूछताछ करते हुए आगे की कार्रवाई में जुट गई।
खबर कोरबा से है, जहां शहर में खेलों को बढ़ावा देने की मंशा से सी एस ई बी फुटबॉल मैदान में आयोजित क्रिकेट प्रतियोगिता का समापन हो गया, जिसका आयोजन कोरबा चर्च वेलफेयर एसोसिएशन ने किया था। इस दौरान समारोह के मुख्य अतिथि राजस्व मंत्री जयसिंह अग्रवाल रहे। इस दौरान मौके पर उनका जोरदार स्वागत किया गया। वहीं महापौर राजकिशोर प्रसाद भी मौके पर अपनी मौजूदगी दर्ज कराई।
सभी नौजवान साथी और हमारी माताएं बहनें, प्यारे बच्चों और फाइनल मैच में खेलने वाले दोनों ही टीम के सभी प्लेयर्स, कोच, बहुत खुशी की बात है कि के सी डब्ल्यू एस द्वारा तीन दिवसीय क्रिकेट मैच का भव्य आयोजन सी एस ई बी के इस प्रांगण में किया गया। इसमें फाइनल मैच है और उसके बाद पुरस्कार वितरण का कार्यक्रम है। तो मैं सभी आयोजकों को अपनी ओर से हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं देता हूं।
खबर छत्तीसगढ़ से है, जहां तीसरी बार राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव का भव्य आयोजन किया गया और इसमें शामिल होने वाले सभी राज्यों के मुख्यमंत्री को आमंत्रित किया गया। इसी क्रम में केरल की मुख्यमंत्री श्री पिनाराई विजयन एवं संस्कृति मंत्री के साथ कई लोग मौजूद रहे। छत्तीसगढ़ की खबरों में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
आप देख रहे हैं prime TV, सच।